और एक बड़ी खबर राज़नी राची से छवी रंजन की मुश्कीले बढ़ी हैं जमानत याची का खालिश कर दी गई है चैसार हों रोड वाले जमीन की हेरा फेरी का है आरोप अबिशेग भारती हमारे साथ दोने अबिशेग जेल में बितेगी छवी रंजन की हो ली क्या कुछ जानकारी आपके पास जेल में ज्शवी रंजन की नहीं प्रेम प्रकाष की वहली भीतेगी छवी रंजन और प्रेम प्रकाष दोनों की जमानते ही अचीका पर जस्टीस सुधित नारायन प्रसाद की गहा जो अधालत उसमें सुनवाई हुई इडिक अपक्ष और च्वी रंजन और प्रेम प्रकाश सउनने के बाद दुनों की जो बेल की अचिका थी उस बेल की अचिका को कहरीच कर दिया है तेकि इस मामले में ज़सिस सुध नारायन प्रसाद मे सुनवाई पूरी कर ली थी और एक मार्च को ही पैसला सुरक्षित रखे गया था आज बस इसमें पैसला सुनाया गया है जस्टिस जो सुजित नारायन प्रसाद की खोर्ट में जवीर अंजन और प्रेम प्रकाष्ट का जो पक्ष है वो अधिवक्ता इंदरजीत थीना और अ कलकत्ता में चेड़ चरकी गई थी और इस मामलेक में जो जमीन के मूल रहियत है वो मूल रहियत का नाम बदल करके गंगाधर राय के नाम से इस जमीन को कर दिया गया था और इस जमीन को विश्णु अगरवाल ने खरीदा था गंगाधर राय के तताकतित होते राजेश र मैं देला हुआ है तो कि जमीन का मूल नíchयर के खा आढ दिखाया गया इस घमीन का मूलगय दिखाया हैं तो यह स्थिति में ऊपना का चावीरंजन प्रेम प्रकाश इन सवाम लोगों की गिरफतारी हुई थी इसी मामले में लोगों ने बेल की अपील कि ती जिस बेल की अपील को को खारीश कर दिया जी अनकिता जी अब शुक्र विया तुमां जानकारी के लिए अब अबने दीगा ख़बर पर इम आप से लग एक खारीश की है बेल अपील प्रेम प्रकास को भी हाई कोट ने नहीं दी है बेल प्रेम प्रकास की जमानतियाज के खारीश कर दी कई है और चेसाइड होम रोड वाले जमीन की खेरा फेरी का ये बूरा मामला है